हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले हैं, एक सब्सक्राइबर ने हमसे कमेंट करके पूछा है कि उनको HDFC Bank से जो है 15 लाख का होम लोन लेना है 10 सालों के लिए और 15 सालों के लिए। तो 10 साल के लिए क्या मंथली EMI बनेगा और 15 साल के लिए क्या मंथली EMI का, ये उनको कैलकुलेट करके बताना है। फिर हम बताएंगे कि HDFC Bank में इस समय होम लोन का क्या Interest Rate वगैरह चल रहा है, कौन कौन सी यहाँ स्कीमें चल रही हैं होम लोन की, यहाँ पे क्या Eligibility वगैरह रिक्वायर होती है, क्या डॉक्यूमेंट वगैरह रिक्वायर होते हैं, क्या फीस एंड चार्जेस है, Processing Fee है, तो इन सब के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Desi Profit Talk को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आप चलते हैं यहाँ पे आपको एक वेबसाइट के बारे में बताना चाहेंगे जिससे आप जो है ऑफर वगैरह देख सकते हो। तो देसी loan all banks loan offer है। इस वेबसाइट पर आपको हर बैंक का home loan, personal loan, two wheeler loan, car loan और जो है क्रेडिट कार्ड के ऑफर वगैरह के लिंक मिल जाएंगे आपको हर बैंक के यहाँ पे। तो जैसे कि देखिए मैं HDFC Bank के होम लोन पे जाता हूँ तो यहाँ पे देखिए आप अगर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है आप यहाँ से डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हो, आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। आपको यहाँ पे काफी सारे लिंक वगैरह मिल जाएंगे। आपको जो है यहाँ पे एनआरआई होम लोन के बारे में जानना है, होम लोन रिलेटेड कुछ क्वेश्चन वगैरह आप यहाँ से देख सकते हो। आपको डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई करना है, Eligibility चेक करनी है, EMI calculate करना है, यहाँ पे डॉक्यूमेंट वगैरह देखने हैं और ऑफर वगैरह के लिंक भी आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे। तो काफ़ी डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी इस वेबसाइट पर। और अगर आपको होम लोन की Eligibility वगैरह चेक करनी है तो आप इस लिंक पे जाके जो है अपनी Eligibility वगैरह चेक कर सकते हो। तो काफ़ी डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी इस वेबसाइट पर। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार जाइएगा और जरूर चेकआउट करिएगा। अब यहाँ पे चलते हैं EMI Calculator पर। इसमें है बेस्ट EMI Calculator, इसमें चलते हैं होम लोन के सेक्शन पे और यहाँ पे सबसे पहले अमाउंट डाल देते हैं। तो यहाँ पे हमने अमाउंट डाल दिया 15 लाख का हमको लोन लेना है होम लोन। तो अब हम बात करेंगे देखिए HDFC Bank में जो है होम लोन के क्या Interest Rate वगैरह चल रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए फॉर वुमेन्स के लिए अगर आप 30 लाख तक का लोन लेते हो तो 8.60 से स्टार्टिंग है, 9.10% तक जाएगा। और अदर्स के लिए अगर 30 लाख तक का लोन लेते हो तो 8.65 से स्टार्टिंग है, 9.15% तक जाएगा। अगर आप वुमेन हो 30 लाख से 75 लाख के बीच का तक का लोन लेते हो तो 8.85 से स्टार्टिंग है। और अगर आप 30 अदर्स प्रोफाइल के लिए 30 लाख से 75 लाख का लेते हो तो 8.90 से स्टार्टिंग होगी। फॉर वुमेन्स अगर 75 लाख या उससे ऊपर का लेते हो तो 8.95 से स्टार्टिंग और अदर्स प्रोफाइल के लिए 75 लाख से ऊपर लेते हो तो 9% से स्टार्टिंग होगी। तो हम जिस कैटेगरी में आते हैं, हम आते हैं मान लीजिए हमने अदर्स के लिए किया और 8.65% के Interest Rate पर हमको मिल जाना चाहिए अगर मेरा सिविल स्कोर अच्छा होगा तो। तो यहाँ पे हमने 8.65 के Interest Rate पर ले लिया, तो यहाँ पे हम Interest Rate डाल लेते हैं। तो आपने डाल लिया 8.65 के Interest Rate पर। अब हम पहले बताएंगे कि 15 साल के लिए आपका मंथली EMI क्या बनेगा, उसके बाद बताएंगे 10 साल के लिए आपका मंथली EMI क्या बनेगा। तो देखिए 15 साल के लिए जो आपका मंथली EMI बनेगा वो बनेगा चौदह हजार नौ सौ तीन रुपए। इंटरेस्ट जो आपको पे करना पड़ेगा टोटल वो करना पड़ेगा 15 सालों में ग्यारह लाख बयासी हजार पाँच सौ नब्बे रुपए। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट मिला के छब्बीस लाख बयासी हजार पाँच सौ नब्बे रुपए। यहाँ आप देखिए प्रिंसिपल Loan Amount आपका है 55.9% जो आपने 15 लाख का लिया है। टोटल इंटरेस्ट जो आप चुका रहे हो ग्यारह लाख बयासी हजार पाँच सौ नब्बे वो है 44.1%। तो इस तरीके से आप जो है इस वेबसाइट से मंथली EMI कैलकुलेट कर सकते हो। अब हम देखिएगा अभी 15 साल के लिए, तो अभी देखिए आपका इंटरेस्ट बन रहा है ग्यारह लाख बयासी हजार पाँच सौ नब्बे और EMI है आपका चौदह हजार नौ सौ तीन। अब हम इसको देखिए 10 साल के लिए करते हैं, तो देखिए 10 साल में आपका मंथली EMI तो देखिए बढ़ जाएगा, लेकिन टोटल इंटरेस्ट वगैरह देखिए काफी कम हो गया। तो मंथली में अब आपका बनेगा अठारह हजार सात सौ अठारह, इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आपको सात लाख छियालीस हजार दो सौ नौ, टोटल पेमेंट आपको करनी होगी बाईस लाख छियालीस हजार दो सौ नौ रुपए। यहाँ प्रिंसिपल Loan Amount देखिए आपका बढ़ के अब हो गया 66.8% और टोटल इंटरेस्ट जो है अब उसका परसेंटेज देखिए घट गया 33.2% हो गया। तो इस तरीके से आप जो है जितने आप जितने भी टाइम के लिए लोन लेना चाहते हो तो लोन जो है आप ये समझ के लीजिएगा कि लोन टेन्योर आप मिनिमम से मिनिमम के लिए लीजिएगा, तभी आपको जो है इंटरेस्ट जो वगैरह है वो आपको कम देना पड़ेगा। फिर नीचे आएगा तो यहाँ से आप अपने जो है EMI वगैरह शेड्यूल करा सकते हो। तो मेरी EMI मान लीजिए अक्टूबर महीने से चालू होगी, तो मैंने जितने भी ईयर्स के लिए लोन लिया हुआ है, यहाँ से मैंने 10 साल के लिए लिया हुआ है मान लीजिए, तो यहाँ से 10 सालों का जो है मैं प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अलग-अलग चेक कर सकता हूँ। किसी भी ईयर का जो है मैं यहाँ से प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अलग-अलग चेक कर सकता हूँ और बाकी का जो भी बैलेंस अमाउंट बचेगा वो यहाँ मुझको बता देगा कि क्या बैलेंस अमाउंट बचा, कितना परसेंटेज में अब तक मैंने लोन चुका दिया है। नीचे आएगा तो यहाँ से अपना हाँ, किसी भी ईयर के किसी भी मंथ का आप प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अलग-अलग चेक कर सकते हो कि किस ईयर में मेरा क्या प्रिंसिपल बनेगा और क्या इंटरेस्ट बनेगा, और टोटल बैलेंस अमाउंट भी आपको बता देगा कितना आपका बैलेंस अमाउंट बचा है किस महीने में या किस साल में और कितना अमाउंट आप चुका चुके हैं अब तक परसेंटेज में। तो काफी डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी इस वेबसाइट पर, और चाहो तो आप यहाँ से इसका प्रिंट वगैरह भी निकाल सकते हो। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। और अगर आप होम लोन की Eligibility वगैरह चेक करना चाहते हो तो आप Eligibility वगैरह यहाँ से जो है इसका लिंक दिया हुआ है चेक Eligibility, यहाँ पे जो है आप जो है चेकआउट करके यहाँ से Eligibility वगैरह अपनी चेक कर सकते हो। अब हम यहाँ पे देखते हैं HDFC Bank में देखते हैं क्या Eligibility और क्या, तो यहाँ पे सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पे Loan Amount, आपको जो है मैक्सिमम कितना Loan Amount मिल सकता है। तो मान लीजिए अगर आप जो है अपना प्लॉट वगैरह खरीदने जा रहे हो या कोई घर वगैरह अपना खरीदा है तो आप यहाँ पे 20 लाख उसकी वैल्यू है, तो उसका जो है 90% मतलब जो है 20 लाख का 90% मतलब 18 लाख तक का लोन जो है वो आपको HDFC Bank दे देगी, बाकी का 10% जो है वो आपको देना पड़ेगा। टेन्योर जो है मैक्सिमम 30 साल के लिए आप यहाँ से लोन ले सकते हो। Processing Fee वगैरह क्या है, अगर आप salaried और Self-employed प्रोफेशनल हो तो 0.50% लगेगा आपके Loan Amount का, और अगर आप Self-employed नॉन प्रोफेशनल हो तो 1.50% लगेगा आपके Loan Amount का। फिर यहाँ पर अगर आप HDFC top up home loan लेते हो salaried and self-employed professional तो यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होगी नौ परसेंट से स्टार्टिंग होगी, नाइन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट तक जाएगा। अब यहाँ पे Interest Rate जो है HDFC rural housing bank से ले, Rural Housing Loan से लेते हो तो यहाँ पे अगर आप तीस लाख का ले, तक का लेते हो, वुमेन हो तो एट पॉइंट सिक्स जीरो से स्टार्टिंग होगी, दस परसेंट तक जाएगा। अदर्स के लिए एट पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट से स्टार्टिंग होगी, यहाँ पे दस परसेंट तक मैक्सिमम जाएगा। फिर यहाँ पे अगर आप HDFC Reach Home Loan से यहाँ पे लेते हो, ये Reach Home Loan होता है for home renovation loan and home extension loan. अगर आपको रेनोवेशन और एक्सटेंशन कराने के लिए लोन लेना है तो आप ये लोन वगैरह ले सकते हो। यहाँ पे Loan Amount कितना भी लोगे आपको दस परसेंट से यहाँ पे स्टार्टिंग होगी और थर्टीन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट तक जाएगा। फिर यहाँ पे जो है अब हम कुछ टॉप बैंक्स हो गए उनसे कंपैरिजन कर ले, देख लेते हैं कि HDFC Bank और अदर्स बैंक में जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट में क्या जो है क्या Interest Rate वगैरह चल रहा है। तो HDFC Bank में एट पॉइंट सिक्स जीरो से स्टार्टिंग होगी, स्टेट बैंक में एट पॉइंट फाइव जीरो से इस समय स्टार्टिंग होगी अगर आप तीस लाख तक का होम लोन लेते हो तो। आईसीआईसीआई बैंक एट पॉइंट वन जीरो से स्टार्टिंग है, Kotak Mahindra bank eight point four nine, PNB housing finance eight point five zero, Punjab national bank eight point four five, bank of Baroda eight point four five, union bank of India seven point seven five, I D F C first bank eight point four five, L and T housing finance seven point seven zero, Bajaj housing finance eight point three zero, Godrej housing finance seven point nine nine, Tata capital eight point six zero, L I C housing finance eight percent और फेडरल बैंक nine point zero five percent. तो ये कुछ टॉप बैंक्स हैं जिनसे आप जो है होम लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो किस बैंक में क्या Interest Rate वगैरह चल रहा है। नीचे आएगा तो यहाँ से Processing Fees एंड चार्जेस वगैरह देख लेते हैं। तो Processing Fees आपको अगर आप salaried individual, self-employed professional हो अगर आप, तो यहाँ पे पॉइंट फाइव जीरो लगेगा आपके Loan Amount का। फिर यहाँ पे चेक डिसऑनर चार्जेस हैं तीन सौ रुपये, लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट पाँच सौ, फोटो कॉपी डॉक्यूमेंट पाँच सौ, पीडीसी स्वैप पाँच सौ। तो यहाँ पे कुछ चार्जेस वगैरह हैं जो आप यहाँ से देख सकते हो। यहाँ पे देखिए अगर आप तीस लाख तक का लोन लेते हो तो आपको नब्बे परसेंट आपकी property cost का मिलेगा। तीस लाख से पचहत्तर लाख लेते हो तो अस्सी परसेंट property cost का, और पचहत्तर लाख से ऊपर का लेते हो तो सेवेंटी फाइव परसेंट आपके property cost का मिलेगा यहाँ पे। अब फिर इसके बाद आता है home loan balance transfer, ये भी आप ले सकते हो यहाँ पे। और कौन सी स्कीमें चल रही हैं, जैसे कि देखिए HDFC Reach Loan है, इसके लिए आप ले सकते हो। यहाँ पे जो है होम लोन, अगर होम एक्सटेंशन या होम इंप्रूवमेंट लोन कर लेना है तो आपको यहाँ पे अस्सी परसेंट जो है आपकी property cost का मिल जाएगा। और अगर आपको non resident premise loan, plot loan वगैरह लेना तो आपको आपकी property cost का जो है सिक्सटी परसेंट मिलेगा अगर आप जो है Reach Home Loan से लेते हो तो। फिर लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी लेना है तो आपको यह फिफ्टी परसेंट आपकी property cost का यहाँ पे लोन मिल जाएगा। फिर यहाँ पे HDFC rural housing loan भी यहाँ पे अवेलेबल है, यहाँ पे आप प्लॉट लोन वगैरह भी ले सकते हो, जो कि आपको मिनि-, जो, जो कि आप जो है पंद्रह साल तक के लिए यहाँ से ले सकते हो plot loan. Home renovation loan भी आप यहाँ से ले सकते हो। उसके बाद आता है होम एक्सटेंशन लोन भी आप यहाँ से ले सकते हो, टॉप अप होम लोन भी ले सकते हो यहाँ पे। उसके बाद आप देख लेते हैं Eligibility वगैरह क्राइटेरिया वगैरह क्या रिक्वायर्ड होता है। तो मिनिमम एज जो रिक्वायर्ड होती है वो इक्कीस साल, मैक्सिमम सिक्सटी फाइव ईयर। कौन कौन से प्रोफेशन के लोग यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, तो अगर आप salaried हो, self-employed प्रोफेशनल्स, प्रोफेशनल्स की कैटेगरी में कौन कौन से लोग आते हैं, जैसे कि डॉक्टर्स, Lawyers, engineer, CA, architect, consultant and self employed non professional, मतलब कमीशन एजेंट वगैरह, कॉन्ट्रैक्टर वगैरह या ट्रेडर वगैरह हो गए, तो ये लोग यहाँ से जो है होम लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेशनलिटी क्या है, इंडियन जो है रेजिडेंट इंडियन होने चाहिए, ऑल जेंडर के लोग यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट वगैरह क्या लगेंगे, तो salaried individual के लिए आईडी प्रूफ में आप PAN card, passport, voter ID card, driving licence वगैरह दे सकते हो। इनकम प्रूफ में क्या दिखाना पड़ेगा, salaried के लिए last six month, last three month का salary slip, income tax return और फॉर्म 16 और bank account statement last three year का, जिस भी अकाउंट में आपकी सैलरी क्रेडिट होती होगी। सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए तो इनकम टैक्स रिटर्न जो है लास्ट थ्री ईयर का दिखाना पड़ेगा। करंट अकाउंट स्टेटमेंट आपको जो है यहाँ पे दिखाना पड़ेगा लास्ट सिक्स मंथ का। फिर यहाँ पे balance sheet, profit and loss account statement last three year का ये आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। प्रॉपर्टी रिलेटेड डॉक्यूमेंट, अगर आप नया घर खरीदने जाते हो तो अलॉटमेंट लेटर या buyer agreement, payment receipt made to the developer, या आपने जो पेमेंट वगैरह करी होगी नया घर खरीदने के लिए उसकी जो है रिसिप्ट वगैरह आपको यहाँ पे दिखानी पड़ेगी। फॉर रीसेल होम लोन है तो टाइटल डीड दिखानी पड़ेगी, agreement to sell copy, initial payment जो आपको यहाँ पे दिखानी पड़ेगी। अगर आप घर में अपने कंस्ट्रक्शन प्लॉट में कंस्ट्रक्शन वगैरह करा रहे हो तो यहाँ पे जो है टाइटल डीड ऑफ प्लॉट दिखाना पड़ेगा, copy of plan approved by local authority, no encumbrance proof on the property और द टोटल एस्टिमेट जो है, जो भी कंस्ट्रक्शन में एस्टिमेट वगैरह होगा, जो सिविल इंजीनियर या आर्किटेक्ट वगैरह आपका घर कंस्ट्रक्ट करेंगे तो उसका एस्टिमेट वगैरह आपको ना दिखाना पड़ेगा। और भी कुछ अदर डॉक्यूमेंट वगैरह होगा जो दिखाना पड़ेगा, जैसे proof of own contribution, bank account statement last six month का, अपॉइंटमेंट लेटर आपको दिखाना पड़ेगा, पासपोर्ट साइज फोटो आपको दिखानी पड़ेगी, Processing Fee आपको जो है चेक के थ्रू HDFC Bank के नाम पे देनी पड़ेगी। और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेसमैन वगैरह हो तो बिजनेसमैन जो है बिजनेस प्रोफाइल आपको दिखानी पड़ेगी, फॉर्म ट्वेंटी सिक्स ए एस दिखाना पड़ेगा। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह होगा जो आपको यहाँ पे दिखाने पड़ेंगे। तो I hope आपको हमारी इन्फॉर्मेशन जो है वो पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। और अगर आपको जो है यहाँ पे ऑफर वगैरह के लिंक जानने हैं तो इस वेबसाइट पर विजिट करिएगा, और अगर आपको EMI कैलकुलेट करना है तो इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। तो इन दोनों ही वेबसाइटों का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर आपकी कोई क्वेरी वगैरह है होम लोन, पर्सनल लोन या कार लोन से रिलेटेड, तो आप हमारे किसी भी वीडियो के जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।